Rajasthan में छात्र संघ के चुनाव रद्द कर दिए गए हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का कहना है कि इन चुनावों में एमएलए एमपी के चुनावों से भी ज्यादा पैसा खर्च होता है। उन्होंने जोधपुर में हुई सामूहिक दुष्कर्म की वारदात का उदाहरण देते हुए कहा और कहने के साथ ही अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद पे निशाना भी साधा। अखिल भारतीय परिषद इस मामले में वहां के डीसीपी द्वारा एबीवीपी के जो नाम लिए जाने के साथ ही निशाने पे आया था और उसके बाद अब लगातार जो मुख्यमंत्री तक जो है वो उस मामले में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद को निशाने पे रख रहे हैं। हालांकि एबीवीपी ने सिरे से इनकार किया है कि एक संगठन किस तरह से इस ऐसी हीनियस वारदात में शामिल हो सकता है, ऐसा संभव नहीं है। लेकिन जो गहलोत सरकार है वो इसे भुनाने से नहीं चूक रही कि वो लोग एबीवीपी का प्रचार करने आए थे। हालांकि चुनाव अभी घोषित नहीं हुए हैं और घोषित नहीं भी होंगे, मुख्यमंत्री ने इस बाबत में अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है। लेकिन इसके बाद में अब जो छात्र नेता महीनों से तैयारी कर रहे थे, उसके बाद बड़ा उनके बेचैनी या उनके संकट शुरू हो गया एक तरीके से हम कहें तो, क्योंकि आपको याद होगा 2004 में जब छात्र संघ के चुनाव हुए कॉलेजों में और विश्वविद्यालयों में, उसके बाद जो घटनाक्रम हुए देश में बैन लग गया छात्र संघ चुनावों को लेके। ऐसे में यह मांग उठी कि नए नेता कैसे आएंगे, नए नेता राजनीति में कैसे आएंगे, क्योंकि अभी अगर हम देखें Rajasthan की राजनीति में जो लीडर्स हैं उसमें ज्यादातर लोग छात्र संघ से निकले हुए हैं, चाहे वो केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत हों, चाहे स्टेट के अंदर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत खुद, हालांकि वो छात्र संघ में जीत नहीं पाए थे, लेकिन महेश जोशी, प्रताप सिंह खाचरियावास, राजकुमार शर्मा जो कि नवलगढ़ के विधायक हैं, उसके अलावा रघु शर्मा, कालीचरण सराफ, अशोक लाहोटी जैसे बड़े नेता, और अगर पश्चिम Rajasthan में देखें तो बाबू सिंह राठौड़, हरीश चौधरी जैसे नेता इसी प्रोसेस से निकल के आए हुए हैं कि किस तरह से विश्वविद्यालयों में जो हालात हैं वहां पे, चूंकि वो ऑटोनॉमस बॉडी है, ऐसे में वहां पर एक डेमोक्रेटिक सेटअप की शुरुआत की जाए और इसी के नाते छात्र संघ के चुनाव होते रहे हैं, लेकिन इस बार नहीं होंगे। 2004 के बाद ये बंद कर दिए गए थे। उस समय प्रदेश में वसुंधरा राजे की सरकार थी, लेकिन देश में यूपीए की गवर्नमेंट आ चुकी थी। अब पूरे देश में बंद होने के बाद में जब लिंगदोह समिति की सिफारिशें आई, लोगों की ओर से लगातार मांग उठी, तो लिंगदोह समिति की सिफारिशों के आधार पर चुनाव होने शुरू हुए और ये चुनाव शुरू हुए 2010 में जाके। 2010 में अशोक गहलोत की सरकार थी। हालांकि अशोक गहलोत ने यह भी कहा है कि उन्होंने इसे शुरू करवाया है, लेकिन ये चूंकि लिंगदोह समिति जो है वो सेंट्रलाइज एक कमेटी थी, हालाँकि केंद्र में यूपीए की सरकार थी, तो ऐसे में अशोक गहलोत इसका क्रेडिट ले सकते हैं, लेकिन छात्र अब उन्हें छात्र राजनीति को कमतर करने का, डिस्क्रेडिट करने से भी नहीं चूक रहे। अशोक गहलोत सरकार पहले ही पेपर लीक, भर्ती परीक्षाओं में फर्जीवाड़ा, रिश्तेदारों को नौकरियाँ समेत तमाम आरोपों को लेके युवाओं के निशाने में है। ऐसे में यूथ वोटर क्या जो कि कॉलेज में है, केवल एक छह हजार रुपए का मोबाइल लड़कियों को मिल रहा है, लड़कों को नहीं मिल रहा है, तो वो जो कि, और वो भी सरकारी कॉलेजेस में ऐसा हो रहा है, तो क्या वो यूथ वोटर इस बार बगावत करेगा सीधे तौर पे? क्योंकि फिर तो एनएसयूआई और एबीवीपी जैसे संगठन हैं या एसएफआई जैसे संगठन हैं, वो सीधे तौर पे अपने आप को खारिज सा मान रहे हैं। हालाँकि कहा यह गया कि जो वीसी हैं, कुलपति हैं, उनकी ये ताकीद है कि चुनाव जो है वो नहीं हो। लेकिन आपको जान के हैरत होगी कि छात्र संघ के जो अध्यक्ष रहते हैं, चाहे वो कॉलेजेस में हो तो उनकी प्रधानाचार्य प्राचार्यों से, और अगर यूनिवर्सिटी में है तो वीसी से भिड़ंत लगातार होती रहती है। सरकार भी चूँकि ऑटोनॉमस बॉडी है, इंटरफेयर नहीं कर सकती, लेकिन अपने छात्र संगठनों के माध्यम से वीसी के चारों तरफ एक नकेल का ऑरा रखती है। वो ऑरा कहीं ना कहीं या तो आपने वीसी के माध्यम से बिठा लिया है, क्योंकि ये देखने में आ रहा है कि वीसी को लगाने के लिए जो कानून लाए जा रहे हैं वो लगभग हर सरकार बदल रही है। ऐसे में जो विश्वविद्यालय राज्यपाल जिसके कुलाधिपति होते हैं, केंद्र के सीधे उसमें संचालित होते हैं, वो विश्वविद्यालय अब उन कुलपतियों के द्वारा चलाए जा रहे हैं जो सरकारी अनुशंसाओं से लगे हुए हैं, या उन्हें डर है कि अगर युवा छात्र राजनीति जो है वो ये लगातार रही तो, क्योंकि कई सारी चीजें सामने आ चुकी है पहले भी, चाहे वो यूनिवर्सिटीज द्वारा बिल पारित करने और तमाम मुद्दों को लेकर रही हो। मैं आपको Rajasthan की एक यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी किशनगढ़ के पास में, वहाँ पे छात्र संघ के चुनाव नहीं होते क्योंकि केंद्रीय विश्वविद्यालयों में ऐसा नियम नहीं है। ऐसे में आ, मैं एक कार्यक्रम में वहाँ गया था, तो वहाँ के विद्यार्थियों की पीड़ा, वहाँ की मेस का जो भोजन था उसको लेके सामने आई, तो विद्यार्थियों ने कहा कि हम यहाँ प्रोटेस्ट नहीं कर सकते। इवन कुछ ही दिनों पहले एक छात्रा वहाँ पे फांसी लगा के उसने आत्महत्या कर ली, उसका मामला भी वो विद्यार्थी नहीं उठा सके। तो ऐसे में आ, कई कांग्रेस ही के नेताओं से जब बात हुई तो उन्होंने कहा कि केंद्रीय विश्वविद्यालयों में तो तानाशाही है, बच्चे बोल नहीं सकते, स्टूडेंट बोल नहीं सकते, क्योंकि यूनिवर्सिटी कॉलेज में वही बच्चा जा रहा है जो बालिग है। अब वो पैसा जो लगा रहे हैं कि राजनीतिक हस्तक्षेप की बात भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कही, तो मैं आपको याद दिला दूँ, दर्शकों को, मैं मुख्यमंत्री जी को तो क्या याद दिलाऊं, दर्शकों को याद दिला दूँ कि जब जोधपुर का चुनाव हुआ था तो वैभव गहलोत जो कि लोकसभा के प्रत्याशी थे जोधपुर लोकसभा से, उन्होंने सीधे तौर पे चुनावी माहौल में हिस्सा लिया था। एसएफआई से प्रेसिडेंट अरविंद सिंह भाटी जीते थे। ऐसे में वैभव गहलोत पे भी चुनाव प्रभावित करने के आरोप लगे थे, जबकि सीधे तौर पर सीधे तौर पर लिंगदोह समिति की सिफारिशों के ये निर्देश हैं कि राजनीतिक लोग किसी भी सूरत में चुनाव को प्रभावित नहीं करें। कायदे वहां टूटे। अब कायदे बंद क्यों किए जा रहे हैं कि भविष्य में, क्योंकि ये Rajasthan सरकार का एक तरह का प्री बोर्ड है, अगर यहां माहौल खराब होता है तो वो जो छवि गुलाबी डिजाइन से तैयार की हुई है वो छवि कहीं थोड़ी बैक होने की आशंका है। इसीलिए छात्र संघ चुनाव बंद किए जा रहे हैं और युवाओं के लिए एक राजनीति में आगे एक कदम बढ़ाने का जो अवसर है वो कहीं ना कहीं खत्म हो रहा है। आपसे अपील है कि आपने अब तक thinq360 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Rajasthan से जुड़े हुए खास मसलों पे अपनी निगाह रखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।